प्यारे बच्चों, आज मैं आपकी पाठ्य पुस्तक आकृति के पाठ ग्यारह, स्वास्थ्य ही धन है, पाठ का अभ्यास कार्य कराऊँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, प्रश्न संख्या दो दिया है, सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाओ। देखिए, यहाँ पर पहला हमारा क दिया है, मन की प्रसन्नता के लिए शरीर का रिक्त स्थान होना आवश्यक है। तो ये हमारे चार विकल्प दिए हैं। तो देखिए हमारा विकल्प क्या है, जो चार विकल्प हैं, रोगी, स्वस्थ, बीमार, सभी। तो इसमें से एक विकल्प हमारा सही होगा और उस सही विकल्प पर हमें सही का निशान लगाना है। तो मन की प्रसन्नता के लिए शरीर का होना आवश्यक है। क्या होना आवश्यक है? स्वस्थ। जब हमारा शरीर स्वस्थ होगा तभी तो हमारा मन खुश होगा ना। तो स्वस्थ के सामने हम ऐसे सही का निशान लगा देंगे। तो आगे के जो है बच्चों विकल्प, वो आपको स्वयं से पूरे करने हैं। अब देखिए प्रश्न संख्या तीन, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। देखिए पहला है, यदि हम रिक्त स्थान हैं तो हर क्षण रिक्त स्थान से भरा रहता है। तो इसमें क्या आएगा? यदि हम स्वस्थ हैं, यदि हम स्वस्थ हैं तो हर क्षण उल्लास से, उल्लास यानी कि खुशी, अच्छा सा है ना, उल्लास से भरा रहता है। तो ऐसे ही आपको पाठ पढ़ना है और पाठ को पढ़ते हुए इन रिक्त स्थानों की पूर्ति आपको करनी है। देखिए सही मेल मिलाओ। पहला है हमारा उमंग। अब इसमें इन जो ये जो शब्द दिए हैं इनमें से हमें सही शब्द का मेल मिलाना है। उमंग का क्या होगा? स्फूर्ति, है ना, यानी कि अगर शरीर में फुर्ती होगी तभी तो हम खुश रह सकते हैं। तो ऐसे ही आपको इन शब्दों का मिलान करना है। अब देखिए सही गलत, प्रश्न संख्या पाँच, सही या गलत लिखो। पहला है, स्वास्थ्य से बढ़कर बहुत सी चीज़ें हैं। स्वास्थ्य से बढ़कर कुछ होता है हमारे लिए? कुछ नहीं होता। तो ये क्या होगा? गलत। क्योंकि जब हमारा स्वास्थ्य अच्छा नहीं होगा तो हमारे लिए कुछ भी दे दे, हमारे अगर हमारी तबीयत ख़राब है, हमारा स्वास्थ्य ख़राब है, मम्मा मम्मा हमारे जो मम्मा पापा हैं वो हमें बहुत सारी चॉकलेट्स या टॉयज़ कुछ भी ला के दे दें, गिफ्ट दे दें, लेकिन हमें वो पसंद नहीं आएंगे क्योंकि हमारा स्वास्थ्य ख़राब है। इसलिए स्वास्थ्य से बढ़कर कोई चीज़ नहीं होती। तो इसमें दिया है स्वास्थ्य से बढ़कर बहुत सी चीज़ें हैं, तो ये हमारा गलत होगा।
अब देखिए, आगे क्या आपको ऐसे ही करने हैं। देखिए, प्रश्न संख्या छः, सही उत्तर पर घेरा करो। तो यहाँ पर जो हमारा वाक्य दिया है और जो कलर में आपको जो दिख रहे हैं दो शब्द, इनमें से जो सही शब्द होगा उस पर हमें घेरा करना है। देखिए, शरीर पर पसीना सूखने से हमारे रोम छिद्र, अब यहाँ पर गुलाबी रंग के दो शब्द दिए हैं, खुले बंद। तो हमने पाठ पढ़ा था, तो जब पसीना आता है तो हमारे शरीर के जो रोम छिद्र होते हैं वो क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं, है ना। तो इस पर बंद पर हमने गोला कर दिया, घेरा कर दिया। तो ऐसे ही आपको ये शब्द पढ़ने हैं और जो वाक्य को पढ़ते हुए सही शब्द पर आपको घेरा करना है, ठीक है। तो अब आपका गृह कार्य है कि आपको पृष्ठ संख्या सत्तावन और अट्ठावन पर प्रश्न संख्या दो, तीन, चार, पाँच और छः आपको अपनी किताब में ही पूरा करना है।